गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं Australia one day cup series का जो ये मुकाबला होने वाला है दोस्तों VCT vs NSW के दरमियान में। दोस्तों इस वीडियो के अंदर इस मैच का पूरी डिटेल से हम लोग बात करेंगे और आपको बताएंगे कि VCT और NSW के कौन से खिलाड़ी आपको इस मैच में टॉप ऑर्डर पर बल्लेबाजी करते हुए दिखेंगे, यानी कौन से खिलाड़ी आपको ओपन करते हुए दिखेंगे दोस्तों, कौन से खिलाड़ी फर्स्ट राउंड पर बल्लेबाजी करेंगे। दोस्तों जितने भी प्लेयर्स हैं ना, सारे प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर मैं आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। बस आपको क्या करना है दोस्तों, इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक वॉच करना है ताकि इस वीडियो के अंदर जितने भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है इस मैच से रिलेटेड आपको मिल पाए और आप एक बेहतरीन टीम बना पाओ। दोस्तों इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगा कि अगर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं करा है, नए यूजर्स हैं तो टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि लाइनअप के बाद फाइनल टीम हमारे टेलीग्राम ग्रुप में ही मिलेगा। इस वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स पहला कमेंट में लिंक मिल जाएगा, तो जल्दी से क्लिक करके आप लोग ज्वाइन कर लेना। चालीस हज़ार से भी एवं यूजर ने ज्वाइन कर लिया है तो आपको भी ज्वाइन कर लेना चाहिए, क्योंकि लाइनअप के बाद जो है ना आपको प्लेइंग इलेवन साथ ही साथ टॉस का भी अपडेट मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम ग्रुप में। तो चलिए अब हम लोग मैच के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों। ये जो मैच है ना मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड पे ये मुकाबला होगा दोस्तों, और यहाँ का जो ये ग्राउंड है ना, यहाँ का जो अगर आज का वेदर रिपोर्ट देखा जाए तो बारिश होने के हाई चांसेस है, याद रखना। हो सकता है कि इस मैच, ये जो मैच है हो भी ना, लेकिन यहाँ पे अगर हो भी तो बहुत कम ओवर का हो, मतलब ओवर में थोड़ा कटौती हो, तो ये चीज़ भी आपको देखने को मिल सकता है आज के इस वेदर रिपोर्ट में। बाकी पिच रिपोर्ट की बात करते हैं तो दोस्तों यहाँ का जो कि मतलब पिच है बल्लेबाजों के लिए काफ़ी बढ़िया सपोर्ट रहा है बैट्समैन के लिए दोस्तों। लेकिन थोड़ा सा अगर यहाँ पे बात करेंगे बॉलर्स के बारे में तो पेसर्स ने भी कमाल के विकेट निकाले इस ग्राउंड पे, थोड़ा सा इस चीज़ का ध्यान रखते हुए चलना। बाकी चलिए VCT की टीम के बारे में बात करते हैं। देखो विकेट कीपरिंग में आपको हो सकता है खेलते हुए नजर आएंगे आज पीटर, जो बहुत अच्छे बल्लेबाज है, राइट हैंडर बल्लेबाज है दोस्तों, और अच्छे फॉर्म पे भी है। अगर देखोगे बाईस मैच में तो छः सौ बत्तीस रन स्कोर करा है अपने करियर में, और सिर्फ और सिर्फ ओडीआई का मैं स्टेट्स बताऊंगा क्योंकि ये ODI match one day match है, तो बहुत अच्छे प्लेयर है दोस्तों। इनको अपने टीम में ले सकते। देखो विकेट कीपर मैंने ज़्यादा सोचने वाली बात है नहीं, इनको अपने टीम में पिक करते हुए चलना, जो अच्छे बल्लेबाज है। और VCT और यहाँ पर अगर आप देखोगे NSW के, ये दोनों टीम में से ये आपको सबसे ये जो खिलाड़ी है सबसे बेटर लगेंगे। बाकी अगर आप देखोगे सैम हार्पर के बारे में, ये भी खेलते हुए नजर आ सकते हैं, राइट हैंड बैटिंग करेंगे, फोर्टी सेवन मैच खेले हैं और 981 रन स्कोर करा है। देखो कहीं ना कहीं जो जीएल के टीम क्रिएट करना चाहते हैं उनके लिए भी ये एक अच्छा ऑप्शन रहेगा, आप चाहे तो इनके साथ भी जा सकते हैं। जो कि ये टी ट्वेंटी फॉर्मेट का रिजल्ट है, ये थोड़ा ध्यान रखना। ओडीआई का यहाँ पे काफ़ी पुराना रिकॉर्ड था, मतलब 2011 2010 का रिकॉर्ड था, तो ज़्यादा पुराना रिकॉर्ड देख के कोई फ़ायदा है नहीं, इस वजह से आप इनको फिलहाल अपनी टीम में पिक करते हुए चलें। बाकी बैट्समैन की बात करते हैं तो निक मेडिसन खेलते हुए नजर आएंगे, जो कि लेफ्ट हैंड बैटिंग है दोस्तों। एक सौ बाईस मैचेस के लिए ये भी टी ट्वेंटी फॉर्मेट का इनका रिजल्ट है देख सकते हैं। और लगभग यहाँ पे देख सकते हैं इक्कीस सौ तिरानवे रन स्कोर करा है दोस्तों, एक सौ चौबीस के आसपास इनका स्ट्राइक रेट रहता है। लेफ्ट हैंड बैटिंग करेंगे, अच्छा बल्लेबाज ट्राई कर सकते हैं। बाकी मार्कस हैरिस खेलते हुए देख सकते हैं आज आपको लाइफ यहाँ पे लेफ्ट हैंड। देखो इनके स्क्वाड में ना आपको काफ़ी कुछ देखने को मिलेगा, जैसे कि आज आपको यहाँ पे डेविड वार्नर भी खेलते हुए नजर आ, मतलब यहाँ पे आपको प्लेइंग इलेवन में कम से कम दिखेंगे, यहाँ पे स्क्वाड में दिखेंगे आपको, dream11 पे जाके चेक कर लो। बाकी खेलेंगे तो नहीं, ये चीज़ आप भी जानते हैं, क्योंकि अभी जो है वर्ल्ड कप चल रहा है और वर्ल्ड कप के मैचेस में बस स्क्वाड में रखा गया है। बाकी ये इंपॉर्टेंट है, अगर खेलेंगे तो लाइनअप का बाद आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। टी ट्वेंटी फॉर्मेट का रिजल्ट है फोर्टी एट मैच में नौ सौ सत्तर रन स्कोर करा है। विल की बात करते हैं, राइट हैंड बैटिंग करेंगे, एक ही टेस्ट मैच इनका कुछ खास स्टेट्स ड्रॉप करेंगे। जेम्स की बात करते हैं दोस्तों, तीन मैच टेस्ट मैचेस खेले जिसमें दो सौ पंद्रह रन स्कोर करा है। देखो इन दोनों को फिलहाल ड्रॉप करते चले, इन दोनों का स्टेट्स कुछ खास है नहीं। ऑलराउंडर की बात करते हैं तो जोनाथन मेरलो, जो कि ये भी एक अच्छे बल्लेबाज है, राइट हैंड बैटिंग करेंगे, पाँच मैच में दो चौबीस रन स्कोर कराए। और अभी इनको हम लोग ड्रॉप करेंगे, इसके पीछे जो रीज़न है ना, क्योंकि इनसे भी बेटर आगे खिलाड़ी आपको देखने को मिलेगा। Will Sutherland की बात करते हैं, देखो टी ट्वेंटी फॉर्मेट का रिजल्ट है, सत्रह मैच में आठ विकेट निकाले, पैंसठ रन इन्होंने बनाए हैं, इनको ड्रॉप करो फिलहाल। मैथ्यू शॉर्ट्स की बात करेंगे, थर्टी सेवन मैच में टी ट्वेंटी फॉर्मेट है, इनका रिजल्ट देख सकते हैं, चार सौ अंठावन रन स्कोर कराए, तीन विकेट निकाले हैं। तो ये एक अच्छा ऑप्शन रहेगा टी ट्वेंटी फॉर्मेट का ये रिजल्ट। देखो अगर खेलते हैं तो लाइनअप के बाद कम से कम जीएल में इनको ट्राई करना, अच्छे बल्लेबाज, एक्सपीरियंस आपको पता ही होगा। बॉलर्स की बात करते हैं, देखो मैं यहाँ पे सारे खिलाड़ियों को लगभग स्टेट देने का कोशिश कर रहा हूँ, बाकी लाइनअप के बाद जो भी रहेंगे आप यहाँ पे इजी देख के लाइनअप के बाद भी टीम क्रिएट कर सकते हैं। तो मैं मेरा कोशिश रहेगा ये कि स्क्वाड में जितने भी खिलाड़ी हैं सारे खिलाड़ियों का जानकारी दूँ। जेम्स की बात करेंगे तो पंद्रह मैच में फोर्टी टू रन स्कोर किया है, सोलह विकेट निकाले हैं। अच्छे यहाँ पे बॉलिंग है, बॉलिंग आपको left hand right hand faster bowling करते हुए नजर आएंगे दोस्तों। जॉन की बात करते हैं, राइट हैंड बैटिंग करेंगे, लेग स्पिनर है, ट्वेंटी नाइन मैच में देखोगे तो बारह रन बनाए और सोलह विकेट निकाले हैं। टी ट्वेंटी फॉर्मेट का रिजल्ट अच्छे गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे। स्कॉट बोलैंड की बात करते हैं तो चौदह मैच में सोलह विकेट अपने नाम किए हैं। और ये जो खिलाड़ी है यहाँ पे दोस्तों वेल पार्कर को ड्रॉप करेंगे फिलहाल, और मिचेल पेरी की बात करते हैं तो इनको भी ड्रॉप करते हुए चलेंगे फिलहाल दोस्तों। तो ये जो स्टेट्स है आप यहाँ पे जो देख रहे हैं वीसीटी का स्टेट्स है। देखो लाइनअप के बाद ना मैं प्लेइंग इलेवन भी आपको टेलीग्राम ग्रुप में दे दूंगा और टॉस का अपडेट भी टेलीग्राम ग्रुप में दे दूंगा, टीम भी अपडेट कर दिया जाएगा। एनएसडब्ल्यू की बात करते हैं तो एनएसडब्ल्यू के टीम की तरफ से आपको विकेट कीपर में नजर आएंगे पीटर नेविल, जो कि राइट हैंड बैटिंग करेंगे। फिफ्टी सिक्स मैच में देखोगे three thirty six three fifty six run score करा है। और मैथ्यू हिक्स की बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पे लेफ्ट हैंड बैटिंग करेंगे, ग्यारह मैच में एक सौ चवालीस रन स्कोर करा है। तो मैंने आपको जैसे कि कहा था कि विकेट कीपर में ना यहाँ पे ट्राई करेंगे हम लोग यहाँ पीटर को, बेस्ट ऑप्शन रहेगा। और चाहो तो आप लोग वाइस वाइस कैप्टनसी के लिए भी ट्राई कर सकते हैं दोस्तों। तो इन दोनों को फिलहाल ड्रॉप करते हुए इन दोनों का स्टेट्स मुझे कुछ खास लग नहीं रहा है। बैटिंग की बात करते हैं तो डैनियल खेलते हुए नजर आएंगे, लेफ्ट हैंड बैटिंग करेंगे, अस्सी मैचेस खेले हैं टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, सत्रह सौ प्लस रन स्कोर रन करा है, तो ये भी एक अच्छा चॉइस रहेगा। जैक जैक एडवर्ड्स की बात करते हैं, तेईस मैच में two hundred forty seven run score करा है। जॉनसन की बात करेंगे तो बारह मैच में one seventy eight run score करा है। वही लंजन की बात करते हैं तो इनको ड्रॉप करते हुए चलेंगे, इनका स्टेट्स कुछ खास है नहीं।
देख सकते हैं काफ़ी पुराना रिकॉर्ड है ये भी। बाकी ऑलराउंडर की बात करते हैं दोस्तों मोइसेस के बारे में, तो देखो इनके ने खेलने के थोड़ा कम चांस रहेगा, लेकिन यहाँ पे four twenty match twenty six matches खेले जिसमें से देखोगे तो 117 रन स्कोर कराया दोस्तों और छः विकेट आठ विकेट निकाले भी है। बॉलिंग भी करेंगे, बैटिंग भी करते हुए दिखेंगे। सेन एबट की बात करते हैं तो ये भी दो मैच में दो विकेट निकाले, इनको भी ड्रॉप करो फिलहाल। देखो इनका ना इनका स्टेट्स मुझे कुछ खास लग नहीं रहा है। बेन की बात करेंगे, हाँ ये टी ट्वेंटी मैच इसका ही फॉर्मेट का है, लेकिन बहुत ही शानदार खेलते हैं। देख सकते हैं एटी टू मैच में देखोगे 324 रन स्कोर कराए। बैटिंग से जैसा भी हो लेकिन बॉलिंग की बात करोगे ना 100 विकेट अपने नाम के हैं। बहुत ही बेहतरीन गेंदबाज है दोस्तों, left left arm medium fast bowling करते हुए नजर आएंगे। डैनियल सैम की बात करेंगे 56 मैच में 491 रन स्कोर कराया, फोर्टी सिक्सटी एट विकेट निकाले भी हैं। ये भी एक अच्छा चॉइस रहेगा, इनको बिल्कुल भी ड्रॉप मत करना दोस्तों। बाकी बॉलर्स की बात करेंगे नथन के बारे में, 29 मैच में 29 विकेट निकाले हैं, बॉलिंग कंप्लीट ओवर करते हुए दिखेंगे, ये अच्छे गेंदबाज है। लीम की बात करते हैं, 9 मैच में 13 विकेट निकाले हैं। और यहाँ पर अगर आप देखोगे ट्रेंट के बारे में तो 29 मैचेस में 41 विकेट निकाले। देखो तीनों के तीनों ना इस टीम के अच्छे गेंदबाज हैं, खास कर अगर आप देखोगे एनएसडब्ल्यू के टीम के लिए, तो ये चीज़ थोड़ा ध्यान रखना। बाकी बारिश के होने बारिश होने के बहुत हाई चांस है, तो थोड़ा सा यहाँ पे आप लोग सावधानी रहना इस मैच में। और ये मैच ना मैं इसलिए कवर कर रहा हूँ, आप लोगों ने कमेंट किया इसलिए मैं ये मैच कवर कर रहा हूँ। बाकी कुछ यहाँ पे मेरा मतलब इस मैच में जो बाद मैंने वेदर रिपोर्ट देखा उसके बाद मैंने सोचा कि इस मैच को कवर किया जाए या नहीं, फिर आप लोगों का कमेंट देखा, अगर कम ओवर भी होते हैं ना तो ये चीज़ थोड़ा ध्यान रखना कि यहाँ पे कम ओवर होंगे, थोड़ा सा लॉजिक काम नहीं करेगा। बाकी चलिए हम लोग यहाँ पे सारे खिलाड़ियों के बेसिस पे एक बेहतरीन टीम की ओर आगे बढ़ते हैं दोस्तों। लेकिन टेलीग्राम ग्रुप को मिस मत करना जो भी हमारे नए यूज़र्स हैं। शुरुआत करते हैं सबसे पहले विकेट कीपर से, जो आज आपके लिए सबसे बेस्ट रहेंगे दोस्तों। मैंने पहले कहा था कि वीसीटी के टीम की तरफ से इस खिलाड़ी को ट्राई करेंगे और इनको हम लोग वाइस कैप्टनसी के लिए भी लेंगे दोस्तों। बहुत अच्छे प्लेयर है, बिल्कुल भी ड्रॉप मत करना दोस्तों, खास करके स्मॉल लीग और हेड टू हेड में तो बिल्कुल ट्राई करना। देखो यहाँ पे ना एस आर पर जो ये ओपनर बल्लेबाज रहते हैं, लेकिन याद रखना इनसे बेटर एक्सपीरियंस मुझे इनका लग रहा है, इस वजह से मैं ट्राई कर ट्राई कर रहा हूँ। बाकी जो जीएल के टीम क्रिएट करना चाहते हैं आप इनके साथ जा सकते हैं दोस्तों। बाकी के खेलने के कोई चांस है नहीं, बहुत कम यहाँ पे स्टेट्स और कुछ खास स्टेट्स है भी नहीं, तो इनको इस वजह से ड्रॉप करेंगे। लेकिन बैटिंग की बात करेंगे, तीन इंपॉर्टेंट बैट्समैन को मैंने ट्राई कर रखा है, ये तो खेलेंगे नहीं आपको पता होगा। बाकी यहाँ पे वीसीटी के टीम की तरफ से दोनों के दोनों बेस्ट खिलाड़ी है और टीम के टॉप पे बल्लेबाजी करते नजर आएंगे और एक्सपीरियंस मुझे काफ़ी बेटर लग रहा है इन दोनों का, करियर रिजल्ट बहुत ही शानदार है दोस्तों। डी की बात करते हैं तो इनको भी ट्राई करेंगे, इनके भी खेलने के हाई चांस है। बाकी देखो मैंने स्टेट्स आपको बताया है, अगर अपने हिसाब से थोड़ा बहुत आप अगर चेंज करना चाहते हैं तो कर सकते हो। लाइनअप के बाद भी टीम आपको अपडेट कर दिया जाएगा अगर प्लेइंग इलेवन में कोई भी चेंजेस होता है तो। बाकी ऑलराउंडर की बात करते हैं तो चार इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर को मैंने ट्राई कर रखा है, ये तो खेलेंगे नहीं ग्लेन मैक्सवेल। बाकी मैंने यहाँ पे दोस्तों एनएसडब्ल्यू के टीम की तरफ से इसके ट्राई किया हुआ है दोस्तों, यहाँ पे बहुत अच्छे प्लेयर है और यहाँ पे एनएसडब्ल्यू के टीम के दो खिलाड़ी के साथ मैं जा रहा हूँ, ये भी बेस्ट ऑप्शन रहेगा जो बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे।
बाकी जय मैरलो और यहाँ पे डेविल सादरलैंड, ये जो खिलाड़ी है दोनों के दोनों बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग भी करते हुए नजर आएंगे। भले ही सिलेक्शन कम है लेकिन याद रखना बहुत अच्छे प्लेयर है, तो बिल्कुल आप ट्राई करते हुए चलो, ये चार के चार आपके लिए बेस्ट रहेंगे। लेकिन बॉलिंग की बात करेंगे तो तीन बॉलर को मैंने ले रखा है, जिसमें से एनएसडब्ल्यू की टीम की तरफ से ये कंप्लीट ओवर बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे। एक्सपीरियंस मुझे काफ़ी बेटर लग रहा था एनएसडब्ल्यू की टीम की तरफ से, ये भी मेन गेंदबाज है। और यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं ये भी बहुत ही शानदार गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे, तो इनको मैं ट्राई कर रहा हूँ। देखो मैंने ना एनएसडब्ल्यू के ज़्यादा से ज़्यादा खिलाड़ियों का लेने का कोशिश किया। मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा था जो ये खिलाड़ी है ना इन इस टीम के अच्छे गेंदबाज है, इस वजह से मैं ट्राई कर रहा हूँ। देखो आपके पास चॉइस है यहाँ पे, अगर यहाँ पे खेलते कॉनवे या फिर जिस प्रकार मैंने स्टेट्स बताया उसके बेसिस पे अगर आप थोड़ा बहुत चेंज करना चाहते हो तो कर सकते हो। कैप्टनसी के लिए मैं इनके साथ जाऊंगा दोस्तों, सबसे बेस्ट रहेगा। बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे और वाइस कैप्टनसी के लिए मैं इनके साथ जा रहा हूं, जो अच्छे विकेट कीपिंग करते हैं, टॉप ऑर्डर पे बल्लेबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे, अच्छा एक्सपीरियंस भी है। तो इस टीम को दोस्तों फिलहाल आप सेव करके रख लो, इसमें कोई भी चेंजेस होता है तो मैं फाइनल टीम अपडेट कर दूंगा हमारे टेलीग्राम ग्रुप में। जिसने ज्वाइन नहीं करा है इस वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स वाला कमेंट में लिंक मिल जाएगा, तो जल्दी जल्दी से क्लिक करके आप लोग ज्वाइन कर लें। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।